जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम मानस ज्योतिष ज्ञान में। तो मेरे मानस ज्योतिष ज्ञान और मेरे सभी व्यूअर्स, आपको बताना चाहता हूं कि फिर से घटित होने जा रहा है भारत का एकमात्र दृश्य चंद्र ग्रहण। कब है आखिर ये ग्रहण? ग्रहण का जो समय होगा रात्रि को 28 अक्टूबर, 28-29 तारीख को यह ग्रहण घटित होने वाला है। सो 28 अक्टूबर को यह ग्रहण जनरली जो होने वाला है रात को एक बजकर के पांच मिनट पर यह ग्रहण घटित होगा, यानी हम इसको 29 ही ले सकते हैं, 29 की अर्ली मॉर्निंग। रात को एक बजकर पांच मिनट पर यह ग्रहण घटित होगा और रात को 26 यानी दो बजकर के चौबीस मिनट तक यह ग्रहण रहने वाला है। शनिवार रविवार को स्पेशली यह ग्रहण रहने वाला है। रात को दो बजकर के चौबीस मिनट पर जाकर के यह ग्रहण खत्म होगा। इस ग्रहण का सूतक क्या होगा? इस ग्रहण का जो sutak kaal प्रारंभ होगा वो शाम को 28 तारीख को चार बजकर के पांच मिनट पर प्रारंभ हो जाएगा। हम सभी लोग एक बात जानते हैं, बार बार आप लोग ग्रहण के बारे में सुनते आए हैं कि जोर से कुछ काटना नहीं होता है, कुछ तोड़ना नहीं होता है, कुछ काटना नहीं है, कुछ तोड़ना नहीं। जो स्पेशली प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, जो गर्भवती महिलाएं हैं, लोग क्या कहते हैं, साइंस क्या कहता है, क्या बातें होती है, बहुत सारी चीजें हैं जिस पर हम कभी और चर्चा करेंगे, लेकिन आज ये शॉर्ट में दो तीन चीजें बता रहा हूं कि जोर से कुछ तोड़ना नहीं है, कुछ काटना नहीं है, सोना नहीं है, तेज आवाज में टीवी नहीं देखना है। यदि हेल्थ प्रॉब्लम इत्यादि किसी को ना हो तो ग्रहण के समय भोजन इत्यादि बिल्कुल नहीं करना चाहिए, इसको ध्यान रखिएगा। अगर किसी को हेल्थ प्रॉब्लम इत्यादि है तो तरल पदार्थ भोजन में लेना चाहिए और उसमें भी गंगा जल और तुलसी का पत्ता डाल करके लेना चाहिए। ग्रहण से पहले तुलसी का पत्ता तोड़ लेना चाहिए, गंगा जल, तुलसी का पत्ता इत्यादि डाल करके रखना चाहिए। ग्रहण के समय धार्मिक पुस्तकें इत्यादि पढ़ना चाहिए, गायत्री मंत्र जपना चाहिए, भगवान के नाम का स्मरण करना चाहिए। ग्रहण के बाद चांदी डाल करके किसी जल में गंगा जल डालकर स्नान करना चाहिए, गायत्री जप इत्यादि करना चाहिए। इससे बहुत पुण्य की प्राप्ति होती है, परमात्मा के साथ आपका मन कनेक्ट होता है। पर एक्चुअल में ग्रहण में किसको किसको क्या लाभ है और किसको क्या नुकसान है, इस पर बात करेंगे। किस राशि के लिए क्या लाभ है। अच्छा, ये ग्रहण भारत के अतिरिक्त और कहां घटित हो रहा है? भारत के अलावा ये ग्रहण ऑस्ट्रेलिया में, संपूर्ण एशिया में, यूरोप में, अफ्रीका में, दक्षिणी पूर्वी अमेरिका में, उत्तरी अमेरिका में, कनाडा में, हिंद महासागर में, दक्षिणी प्रशांत महासागर में ये ग्रहण निश्चित रूप से दिखाई देगा। चलिए, सो और जानकारी के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं। रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे मैं लाइव होता हूं। इस कार्यक्रम को अभी यहां पर मैं विराम दूंगा। आपका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।